नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel target CivilServices में। तो आज है 23 अगस्त और मध्य प्रदेश के डेली करंट अफेयर में आज हम 17 अगस्त से 23 अगस्त तक जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है उन पर डिस्कस करेंगे और जो कुछ क्वेश्चंस बच जाएंगे तो उनको हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो लेक्चर ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों, इसने भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और देखिए, आज से आपका वीडियो कंटिन्यू आएगा मध्य प्रदेश डेली करंट अफेयर का, ठीक है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये है हमारा Telegram Channel. इस पर डेली 20 क्वेश्चन का क्विज होता है, जिसमें, अ, 10 क्वेश्चन जो रहते हैं वो मध्य प्रदेश जीके से रहते हैं, जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे भी जा चुके हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहते हैं। 5 क्वेश्चन मध्य प्रदेश करंट अफेयर से रहते हैं और 5 क्वेश्चन जो है वो नेशनल करंट अफेयर से रहते हैं। इस टाइप से इसका रिजल्ट बनता है। तो आप भी इस क्विज में पार्टिसिपेट कर सकते हो। अ, Telegram Channel की लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए दोस्तों, सबसे पहले हमने जो कल करंट अफेयर पढ़े थे उसका रिवीजन कर लेते हैं, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे आज के करंट अफेयर। तो पहला क्वेश्चन था हमारा, हाल ही में घुड़सवारी एकेडमी के खिलाड़ी प्रणय खरे ने बेंगलुरु में आयोजित 2 दिवसीय इक्वेस्ट्रियन प्रीमियर लीग में कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने जीता है स्वर्ण पदक, ठीक है। और मध्य प्रदेश घुड़सवारी एकेडमी कहाँ पर है? तो ये हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, हाल ही में पुलिस प्रशिक्षण एवं शोध संस्थान पीटीआरआई ने सड़क सुरक्षा के लिए किस इंस्टीट्यूट के साथ एक एमओयू साइन किया है? तो ये मैनिट के साथ। मैनिट की फुल फॉर्म क्या होती है? Maulana Azad national institute of technology, इसको एनआईटी भी बोलते हैं। और ये संस्थान कहाँ पर है? तो ये हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में है। मैनिट की स्थापना कब हुई थी? 1960 में हुई थी। और इसके अभी डायरेक्टर कौन है? तो ये है N S Raghuvanshi. Next question था हमारा मध्य नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा मध्य प्रदेश से न्यूयॉर्क के टाइम्स स्क्वायर में 15 अगस्त को फ्लैग होस्टिंग में मुख्य अतिथि के रूप में कौन शामिल हुए? तो ये हुए अभिमन्यु मिश्रा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो गया था? ऑप्शन नंबर ए। और ये है अभिमन्यु मिश्रा, ये हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से है इनका संबंध। और इसी क्वेश्चन को हम इस प्रकार से भी देख सकते हैं, दुनिया के सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर अभिमन्यु मिश्रा न्यूयॉर्क के टाइम स्क्वायर में 15 अगस्त को फ्लैग होस्टिंग में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए हैं। तो इनका संबंध हमारे मध्य प्रदेश के किस जिले से है? तो ये भोपाल से है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. Next question था हमारा, हाल ही में कितने अधिकारियों को विशिष्ट सेवा के लिए राष्ट्रपति का पुलिस पदक से सम्मानित किया गया है? तो ये 9 अधिकारियों को। तो इसका आंसर क्या हो गया था? Option number C. Next question था हमारा, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने किस वर्ग के सामाजिक, शैक्षणिक और आर्थिक स्थिति का अध्ययन करने के लिए एक नया आयोग गठित करने की घोषणा की है? तो ये पिछड़ा वर्ग। तो इसका आंसर क्या हो गया था? ऑप्शन नंबर बी, यानी OBC, other backward class. Next question था हमारा, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अनुसूचित जनजाति वर्ग के लिए एक विशेष अभियान की शुरुआत करने की घोषणा कब से की है? तो ये की है 18 सितंबर से। तो इसका आंसर क्या हो गया था? ऑप्शन नंबर ए। और ये अभियान कब तक चलेगा? तो ये चलेगा 15 नवंबर तक। चलिए दोस्तों, अब स्टार्ट करते हैं हम आज के करंट अफेयर। तो आज के करंट अफेयर में पहला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस राज्य के द्वारा विद्युत प्रहरी योजना लागू की जा रही है? तो ये मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, मध्य प्रदेश। तो देखिए, ऊर्जा मंत्री श्री प्रद्युम्न सिंह तोमर ने कहा है कि मध्य प्रदेश में विद्युत वितरण कंपनियों में हानियों पर नियंत्रण एवं नगद राजस्व संग्रहण में वृद्धि करने के उद्देश्य से स्थानीय व्यक्तियों के माध्यम से विद्युत प्रहरी योजना लागू की जा रही है और यह योजना पायलट प्रोजेक्ट के रूप में एक वर्ष की अवधि के लिए भिंड, मुरैना, आगरा, शाजापुर, छतरपुर एवं टीकमगढ़ जिला मुख्यालयों के ऐसे फीडर अथवा वितरण ट्रांसफार्मरों के समूह में लागू की जाएगी जिनमें हानियों का जो स्तर है वो सिक्सटीन, सॉरी, सिक्सटी परसेंट से अधिक हो। और योजना के परिणामों का जो विश्लेषण करने के बाद सभी कंपनियों के क्षेत्रांतर्गत आवश्यकता अनुसार योजना का विस्तार किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश के किस जिला चिकित्सालय को राष्ट्रीय गुणवत्ता मानक सर्टिफिकेट यानी एन क्यू ए एस प्राप्त हुआ है? तो ये उज्जैन जिला चिकित्सालय, सिवनी जिला चिकित्सालय और विदिशा जिला चिकित्सालय तीनों को। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, उपरोक्त सभी। एन क्यू ए एस के मापदंडों के अनुसार केंद्रीय अधिकारियों के दल ने सरकारी अस्पतालों का निरीक्षण किया था और दल में शामिल अधिकारियों ने अस्पताल के लगभग 18 विभागों में उपचार, साफ सफाई, स्टाफ का व्यवहार की जांच परख की थी। इसके अलावा मरीजों से एकांत में बातचीत कर अस्पताल की सुविधाएं और योजनाओं के बारे में जानकारी ली थी। निरीक्षण दल की रिपोर्ट के आधार पर प्रदेश के तीन सरकारी अस्पताल सिवनी, विदिशा और उज्जैन को एन क्यू ए एस प्रमाण दिया गया है और निर्धारित मापदंडों के आधार पर सिवनी 94.4, विदिशा 90 और उज्जैन को 88.8 अंक मिले हैं। और इस तरह सिवनी का सरकारी अस्पताल 94.4 के साथ सबसे बेहतर माना गया है। और अब इन तीन सरकारी अस्पतालों को प्रदेश सरकार में दस फीसदी अधिक बजट दिया जा सकता है। और देखिए, इन क्षेत्रों में अंक दिए जाते हैं अस्पतालों की ओपीडी, एक्सीडेंट और इमरजेंसी, लेबर रूम, प्रयोगशाला, maternity ward, operation theatre, NRC, PP unit, blood bank, radiology, pharmacy, auxiliary service और सामान्य प्रशासन के कामकाज के स्तर को आधार बनाकर अंक दिए जाते हैं और इन अंकों के मुताबिक ही अस्पताल को एन क्यू ए एस प्रमाण पत्र दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने किस जिले में भारत माता का मंदिर बनाने की घोषणा की है? तो ये हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, भोपाल में। तो देखिए, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि भोपाल में भारत माता का मंदिर वीर भूमि के रूप में बनाया जाएगा और इसमें स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के जीवन वृत्त प्रदर्शित होंगे और प्रतिमाएं भी स्थापित की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में श्री रघुनंदन शर्मा द्वारा लिखित पुस्तक आजाद, आजादी बनाम फांसी अथवा कालापानी का विमोचन किसने किया है? तो ये हमारे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A. Usha Thakur हमारे मध्य प्रदेश की संस्कृति मंत्री है। गिरीश गौतम मध्य प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष है और मंगू भाई पटेल हमारे मध्य प्रदेश के राज्यपाल है।
तो देखिए, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पूर्व राज्यसभा सदस्य भी रह चुके हैं ये श्री रघुनंदन शर्मा, इनके द्वारा लिखित पुस्तक आज़ादी बनाम फांसी अथवा कालापानी का विमोचन किया है। संस्कृति पर्यटन तथा अध्यात्म मंत्री सुश्री उषा ठाकुर, वित्त मंत्री श्री जगदीश देवड़ा, प्रमुख सचिव संस्कृति एवं जनसंपर्क श्री शिवशेखर शुक्ला तथा पुस्तक के प्रकाशक श्री प्रभात कार्यक्रम में उपस्थित थे। स्वराज संस्थान संचालन द्वारा आयोजित कार्यक्रम में श्री सुरेंद्र वानखड़े एवं दल द्वारा सुभद्रा कुमारी चौहान पर केंद्रित कविताओं की संगीत प्रस्तुति दी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय हस्तशिल्प पुरस्कार के लिए युवा शिल्पकार बिलाल खत्री का चयन हुआ है। तो इनका संबंध हमारे मध्य प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो इनका संबंध हमारे मध्य प्रदेश के धार डिस्ट्रिक्ट से है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और दोस्तों ये है बिलाल खत्री, युवा शिल्पकार है, ठीक है। तो याद रखिएगा इनको राष्ट्रीय हस्तशिल्प पुरस्कार दिया गया है। तो देखिए, राष्ट्रीय हस्तशिल्प पुरस्कार के लिए पारंपरिक बाघ प्रिंट हस्तशिल्प कला में ठप्पा छपाई को नए आयाम देने वाले हमारे मध्य प्रदेश के धार जिले के छोटे से कस्बे बाग से एकमात्र युवा शिल्पी बिलाल खत्री का चयन हुआ है। इस पुरस्कार से बिलाल ने पुनः हमारे मध्य प्रदेश को गौरवान्वित किया है। आयुक्त हस्तशिल्प राष्ट्रीय वस्त्र मंत्रालय भारत सरकार द्वारा गठित राष्ट्रीय चयन समिति ने राष्ट्रीय पुरस्कार 2018 के लिए राज्य के युवा शिल्पकार बिलाल खत्री का चयन हैंड ब्लॉक प्रिंट बांस चटाई के लिए किया है। और युवा शिल्पकार बिलाल खत्री को वर्ष 2011 में राष्ट्रीय मेरिट हस्तशिल्प पुरस्कार एवं वर्ष 2018 में प्रथम विश्वकर्मा पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में 17 अगस्त को गौहर महल भोपाल में स्पेशल हैंडलूम एक्सपो 2021 का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया है? तो ये किया गया है हमारे लोक निर्माण कुटीर एवं ग्रामोद्योग मंत्री गोपाल भार्गव के द्वारा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, ठीक है। उषा ठाकुर मध्य प्रदेश की संस्कृत पर्यटन एवं अध्यात्म मंत्री है, विश्वास सारंग मध्य प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री है और मोहन यादव उच्च शिक्षा मंत्री है। तो देखिए, लोक निर्माण कुटीर एवं ग्रामोद्योग मंत्री गोपाल भार्गव ने 17 अगस्त को गौहर महल भोपाल में स्पेशल हैंडलूम एक्सपो 2021 का शुभारंभ किया और यह एक्सपो 16 अगस्त से 29 अगस्त 2021 तक आयोजित किया जाएगा। और निगम श्रीमती अनुभा श्रीवास्तव ने बताया है कि एक्सपो में 8 से 10 राज्य के शिल्पी अपने उत्पादों की दुकान लगाएंगे और एक्सपो में विकास आयुक्त वस्त्र मंत्रालय भारत सरकार नई दिल्ली द्वारा भी सहयोग दिया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश में टैलेंट सर्च 2021 अभियान का शुभारंभ कब से किया जाएगा? तो ये 24 अगस्त से किया जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो देखिए, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने शहरों के साथ ही ग्रामीण और कस्बाई इलाकों में भविष्य की खेल प्रतिभाओं को तलाश कर तराशने के लिए प्रदेश में टैलेंट सर्च 2021 अभियान की घोषणा की है।
और यह अभियान 24 अगस्त से हमारे पूरे मध्य प्रदेश में चलाया जाएगा और प्रदेश भर में इस अभियान में खेल एवं युवा कल्याण, स्कूल शिक्षा एवं आदिम जाति कल्याण विभाग के समन्वय से कार्य किया जाएगा। ठीक है, कौन-कौन सा विभाग? खेल एवं युवा कल्याण विभाग, स्कूल शिक्षा विभाग और आदिम जाति कल्याण विभाग। और देखिए, खेल एवं युवा कल्याण विभाग की मंत्री कौन है? यह यशोधरा राजे सिंधिया। स्कूल शिक्षा विभाग के मंत्री कौन है? इंदर सिंह परमार है। आदिम जाति कल्याण विभाग की मंत्री कौन है? तो यह मीना सिंह मांडवी है। इसके तहत लगभग ढाई हजार बालक बालिकाओं का चयन कर प्रदेश में संचालित अत्याधुनिक संसाधनों से लैस विभिन्न खेल अकादमियों तथा राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय प्रशिक्षकों की देखरेख में प्रशिक्षण दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मध्य प्रदेश राज्य के होनहार खिलाड़ी अमित कुमार का संबंध किस खेल से है? तो इनका संबंध है आर्चरी से। ठीक है, आर्चरी से है यानी तीरंदाजी से है। देखिए, अभी हाल ही में स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त को पोलैंड में भारतीय तिरंगा फहराया गया और यह मौका था जब भारतीय तीरंदाजी टीम ने cadet youth world archery championship में स्वर्ण पदक जीतकर देश का परचम फहराया। और पोलैंड के रॉकला सिटी में खेली गई कैडेट यूथ विश्व तीरंदाजी प्रतियोगिता के अंतिम दिन 15 अगस्त को फाइनल के रिकवर टीम इवेंट में भारत ने फ्रांस को 5-1 से परास्त किया और विजेता का गौरव हासिल किया। भारतीय तीरंदाजी टीम में शामिल अमित कुमार ने 80 में से बहत्तर तथा सर्विसेज के विशाल चंगमय और विक्की कुशाल ने तिहत्तर तिहत्तर अंक हासिल किए। और इसके अलावा cadet youth world archery championship के recurve cadet mix team event में भारत ने 6-2 से जापान को हराकर स्वर्ण पदक जीता। रिकर्व कैडेट पुरुष की व्यक्तिगत स्पर्धा में भारतीय टीम के खिलाड़ी विशाल चंगमय ने 6-4 से कजाकिस्तान को हराकर देश को कांस्य पदक भी दिलाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने किस जिले में स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी की स्मृति में भव्य और विशाल स्मारक बनाने की घोषणा की है? तो ये हमारे मध्य प्रदेश के ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट में। तो इसका आंसर क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ग्वालियर। तो देखिए, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि ग्वालियर में स्वर्गीय श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की स्मृति में भव्य और विशाल स्मारक का निर्माण किया जाएगा। और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अटल जी की तीसरी पुण्यतिथि पर नमन किया है और अरेरा हिल्स स्थित शौर्य स्मारक चौराहे पर स्थापित प्रतिमा, प्रतिमा पर भी माल्यार्पण किया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पचहत्तरवें वर्ष की पूर्णता पर किस जिले में संविधान निर्माता डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर की प्रतिमा, प्रतिमा का वर्चुअल अनावरण किया है? तो ये नरसिंहपुर में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, नरसिंहपुर। तो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने स्वतंत्रता के पचहत्तरवें वर्ष की पूर्णता पर नरसिंहपुर में संविधान निर्माता डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर की प्रतिमा के वर्चुअल अनावरण कार्यक्रम को निवासी संबोधित कर रहे थे और नरसिंहपुर के अंबेडकर पार्क इतवारा बाजार कंदेली में छह फीट पाँच इंच ऊंची प्रतिमा नगर पालिका द्वारा स्थापित की गई है। और दोस्तों, कल का हमारा क्वेश्चन था, भारतवर्ष के जंगलों का सबसे बड़ा क्षेत्र कहाँ पर है? तो ये भी हमारे प्यारे मध्य प्रदेश में है। तो इसका आंसर क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर ए मध्य प्रदेश। और देखिए दोस्तों, सभी लोगों ने बहुत अच्छा आंसर किया था और आज का जो सबसे अच्छा आंसर किया है, एक तो नैना पाठक और राधिका चौहान दोनों ने बहुत अच्छा आंसर किया है।
दोस्तों आज के लिए आपका क्वेश्चन है, ये MPPSC 2013 में पूछा गया था, पानीपत का तीसरा युद्ध कब लड़ा गया था? ठीक है, तो ये आपको बताना है। देखिए पानीपत के तीन युद्ध हुए थे, तो इसमें तीसरा युद्ध कब लड़ा गया था? 14 जनवरी 1760 को, 5 जनवरी 1761 को, 14 जनवरी 1761 को या 5 नवंबर 1556 को। तो इसका आंसर आपको पूरी डिटेल में देना है। और दोस्तों आज के लिए इतना ही। और देखिए आज से आपका जो मध्य प्रदेश डेली करंट अफेयर का लेक्चर है वो डेली आएगा और आज से आपका Telegram Channel पर क्विज भी डेली होगा। ठीक है, तो आप ज्वाइन कर सकते हो। Telegram Channel की लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और दोस्तों लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.